आप भले ही अपने आसपास कॉकरोचेस का नामोनिशान नहीं चाहते, पर इनके survival skills के तारीफ किए बगैर आप रह नहीं सकते। इनका अर्लीस्ट एग्जिस्टेंस आज भी सब्जेक्ट टू डिबेट है। कोई कहता है 380 मिलियन साल, कोई कहता है 280। रिसेंट रिसर्चर्स के हिसाब से 120 मिलियन साल पुराना है ये प्राणी। इसने dinosaur, डोडो, mammoth सभी को एक्सटिंक्ट होते हुए देखा है और यहाँ तक कहा जा रहा है कि जब इंसान एक्सटिंक्ट हो जाएँगे ये तब भी इस दुनिया में कायम रहेंगे। इनका नाम एक स्पेनिश टर्म cucaracha से आता है, जिसका मतलब है चमकीला कीड़ा। रनिंग, जंपिंग, फ्लाइंग, स्विमिंग क्या कुछ नहीं आता इसको। 40 मिनट तक अपनी सांस रोके रखने की क्षमता है इसमें। Up to 3 mile per hour के स्पीड से ये भाग सकता है। fly करते हुए एक सेकंड में 3 फीट तक की दूरी तय कर सकता है। कुछ ऐसे कॉकरोचेस भी हैं जो उड़ नहीं सकते, जैसे ओरिएंटल रोचेस। इनके survival लिस्ट में अगला है nuclear radiation. हिरोशिमा और नागासाकी के ब्लास्ट्स के बाद on surface cockroaches extreme blast को झेल नहीं पाए, लेकिन जो अंडरग्राउंड थे उनके ऊपर radiation का कोई फर्क ही नहीं पड़ा। कोई भी क्लाइमेट ले लो, आर्कटिक या ट्रॉपिकल, ये सब जगह टिक जाते हैं। पर इतने स्ट्रॉन्ग survival कैपेबिलिटीज का राज क्या है? वेल, इनके 4000 से भी ज्यादा वैरायटीज की तरह इनके survival के हजारों रीजंस हैं और इस लिस्ट में सबसे ऊपर आता है एडाप्टेबिलिटी, कॉकरोचेस के shape and size, sense of smell, social nature और ईटिंग हैबिट्स इनको हाईली एडाप्टिव बनाती है। इनके फ्लैट बॉडी के कारण किसी भी स्मॉल एरियाज जैसे cracks & corners में ये आसानी से मूव कर सकते हैं। मोजाइक व्यू होने के कारण नजदीक की चीजों को और बारीकी से देख सकते हैं। और इनका सबसे बड़ा हथियार है इनके एंटेनाज, जिसके जरिए ये अपने आसपास के एनवायरनमेंट्स की छानबीन बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। सामने वाले ऑब्स्टेकल की हाइट या डिस्टेंस नापने के लिए ये बहुत ही असरदार है। खाने के मामले में इनको opportunistic eater का टाइटल दिया गया है, क्योंकि वेज, नॉन वेज, गार्बेज ये कुछ भी प्रेफर करते हैं और कुछ ना मिलने पर ये अपनों को ही निगल जाते हैं। इतने भुक्कड़ होने के बावजूद एक महीना अगर इनको खाना ना मिले तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता। वो छोड़ो, अगर किसी कारणवश इनका सर भी कट जाए तो भी एक वीक तक तो सर्वाइव ही कर जाते हैं। बिना खाने के एक मंथ तो चल जाएगा, लेकिन बिना पानी के इनके लिए एक वीक से ज्यादा सर्वाइव करना मुश्किल है। ये मॉइस्ट एरिया प्रेफर करते हैं, जैसे किचन, बाथरूम, बेड के नीचे, कबर्ड के कोने में ये अपना कॉलोनी बना लेते हैं। साइंटिस्ट्स का ये भी कहना है कि कॉकरोचेस में पर्सनालिटी ट्रेट्स भी दिखते हैं। ये हमेशा ग्रुप्स में मूव करते हैं। इनका एवरेज लाइफ स्पैन होता है एक साल के आसपास। एक फीमेल cockroach अपने लाइफ टाइम में एवरेज 180 से 400 अंडे देती है। ओके, survival तो ठीक है, लेकिन इतने सारे नेचुरल टैलेंट्स के साथ क्या ये सोसाइटी के लिए कुछ बेनिफिशियल है? वेल, प्लांट पॉलिनेशन में इनका बड़ा हाथ है। इनके बॉडी में भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन होता है, इसीलिए इनका वेस्ट और डेड कॉप्स सॉइल के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है।
As per recent research, cockroach milk एक हाई प्रोटीन फ़ूड है। पैसिफिक बीटल कॉकरोचेस के बॉडी में प्रोटीन रिच क्रिस्टल फॉर्म करता है। इन्हीं क्रिस्टल्स को एक्सट्रैक्ट करके बनता है roach milk. कॉकरोचेस से बनी पल्वराइज्ड roach पाउडर एक पेटेंटेड इंग्रेडिएंट है जो ट्रेडिशनल चाइनीज़ मेडिसिन में यूज़ होता है। इससे ब्रेस्ट कैंसर, सिरोसिस जैसे बीमारी का इलाज होता है। 1980s में यूनिवर्सिटी ऑफ़ कैलिफ़ोर्निया के डॉक्टर robert full ने अपने रिसर्च में यह साबित किया था कि कॉकरोचेस के लिम्स के मैकेनिज्म स्प्रिंग जैसे फ्लेक्सिबल होते हैं, जिससे वो हार्ड सरफेसेस के ऊपर से आसानी से मूव कर सकते हैं। और इसी रिसर्च के बेसिस पे एक समय एडवांस्ड रोबोटिक आर्म्स बनाए गए थे, जो बाद में और डेवलप होकर prosthetic limbs क्रिएशन में हेल्पफुल साबित हुई। कॉकरोचेस के विंग्स पर भी सिमिलर स्टडीज़ हुए थे और इनके रिजल्ट्स भी सक्सेसफुली robotics में इस्तेमाल किया गया था। नेचर में ऐसे बहुत से इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जिससे हम बेखबर हैं और इन्हीं को आपके सामने लाना root Seeker का प्रयास है। अगर वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe to our channel. Thanks for watching.